हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Tech Seek Pro में। तो NIMI Official Question Paper की सीरीज का ये अपना पांचवा वीडियो है। इससे पहले फिटर फर्स्ट ईयर जो सेट वन टू थ्री है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। fitter 2nd Year का सेट वन अपलोड हो चुका है और ये सेट टू की आज अपनी वीडियो है। अगर इससे पहले की वीडियोस आपने नहीं देखी है तो चैनल पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाके आप उस वीडियोस को देख सकते हैं। जो आपका पेपर होने वाला है इस अगस्त मंथ में, उसके लिए ये सारी वीडियो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। चूँकि ये निमी की ऑफिशियल साइट पे जारी किया गया है पेपर, तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि जो आपका सीबीटी का पेपर आएगा वो इन्हें तीनों सेट को मिलाकर बनाया जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो इसमें टोटल हम 75 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जिसमें आपके ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन, वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस के क्वेश्चन, इंजीनियरिंग ड्राइंग के क्वेश्चन और साथ ही साथ एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन भी इसमें रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्या पूछा गया है, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, Which grade slip gauge is used for precision tool room application. Basically precision tool room application में किस ग्रेड के स्लिप गेज का प्रयोग किया जाता है। तो जैसा कि आप सभी को पता है स्लिप गेज कितने प्रकार के होते हैं, तो बेसिकली चार ग्रेड के होते हैं, grade zero, double zero, grade one, grade two, ये चार ग्रेड होते हैं। इनका अलग-अलग इनके एक्यूरेसी के अनुसार प्रयोग किया जाता है। जैसे यहाँ पर पूछा गया है आपसे प्रिसीजन टूल रूम एप्लीकेशन के लिए, बट हम यहाँ पर सारे देख लेते हैं कि कौन किसका कहाँ पर प्रयोग करते हैं। सबसे पहले ग्रेड सेकंड आता है, जिसे हम ग्रेड टू के नाम से जानते हैं। इसका प्रयोग बेसिकली किया जाता है वर्कशॉप में, ठीक है, जहाँ पर पार्ट फैब्रिकेट होते हैं तो वहाँ पर चेक करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो ग्रेड टू वाले स्लिप गेज का प्रयोग करते हैं। दूसरा ग्रेड वन की बात की जाए तो ग्रेड वन का बेसिकली पार्ट किया जाता है, जो भी आपके पार्ट फैब्रिकेट होके आते हैं वर्कशॉप से उसके इंस्पेक्शन के लिए प्रयोग करते हैं, या फिर कई बार आपको इंस्पेक्शन ऑप्शन में ना देके टूल रूम एप्लीकेशन भी देता है। तो इस क्वेश्चन का भी उत्तर यही हो जाएगा ग्रेड वन, ठीक है। चाहे आपसे पूछा जाए इंस्पेक्शन के कार्य में या फिर टूल रूम के कार्य में, तो दोनों में किसका प्रयोग करते हैं, ग्रेड वन का प्रयोग करते हैं। ग्रेड जीरो की बात की जाए तो ग्रेड जीरो का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो ग्रेड जीरो का प्रयोग बेसिकली करते हैं कैलिब्रेशन के लिए। जो इंस्पेक्शन वाला गेज होता है आफ्टर पर्टिकुलर टाइम, इसमें क्या होता है, इसकी एक्यूरेसी को हमें चेक करना होता है कि अभी भी उसी एक्यूरेसी में है कि नहीं है, तो इसको कैलिब्रेट करने के लिए ग्रेड जीरो का प्रयोग किया जाता है। और जो ग्रेड डबल जीरो होता है इसे किस नाम से जानते हैं, तो इसे मास्टर स्लिप गेज के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका प्रयोग इस कैलिब्रेशन गेज की एक्यूरेसी को चेक करने के लिए मास्टर गेज का प्रयोग किया जाता है। स्लिप गेज किस मटेरियल के बने होते हैं? तो बहुत ही हाई क्वालिटी मटेरियल के बनाए जाते हैं, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ हमारा यही पूछा गया है कि स्लिप गेज बनाने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो किसका प्रयोग किया जाता है? High grade steel with low thermal expansion, ठीक है। बेसिकली उच्च ग्रेड वाले स्टील का प्रयोग करते हैं, जैसे कि स्टेबलाइज्ड क्रोमियम स्टील हो गया, उसके द्वारा स्लिप गेज बनाए जाते हैं, ठीक है। और टूल रूम एप्लीकेशन वाले कुछ गेज ऐसे भी होते हैं जो वहाँ पर टंगस्टन कार्बाइड के भी गेजेस आते हैं, जो और काफ़ी हाई एक्यूरेसी में फिनिश होते हैं, ठीक है। क्योंकि उस पर क्या होती है, जंग बिल्कुल से नहीं लगती है। और यहाँ पर जो ये साधारण स्लिप गेज होते हैं आपके स्टेबलाइज क्रोमियम स्टील वाले, इसको जंग से बचाने के लिए क्या करते हैं, हम इस पर पेट्रोलियम जेली अप्लाई करके हम इस गेज को स्टोर करते हैं, ठीक है। और जब यूज करना होता है तो उसे हम चौमोइस लेदर से साफ करते हैं, टिश्यू पेपर से साफ करते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड से प्रॉपरली उसको क्लीन कर लेते हैं, फिर यूज करते हैं। यूज करने के बाद पेट्रोलियम जेली लगाकर उसको रख दिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which finishing operation is performed by the tool that rotate and reciprocate। यहाँ पर टूल हमारा क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है और रेसिप्रोकेट की रेसिप्रोकेट भी कर रहा है साथ साथ, ठीक है। तो आपका क्या कर रहा है, रोटेट भी कर रहा है और रेसिप्रोकेट कर रहा है एक साथ साथ। तो ये किसमें प्रयोग किया जाता है, तो बेसिकली ये होनिंग में प्रयोग किया जाता है। होनिंग जो आपका सॉरी जो होनिंग आपका क्या है प्रोसेस है, ये बेसिकली यूज किया जाता है इंटरनल सरफेस के लिए, मतलब बेसिकली जो बोर्स होते हैं, होल होते हैं, उसके फिनिशिंग के लिए होनिंग का प्रयोग करते हैं। इसमें एब्रेसिव होनिंग, एब्रेसिव स्टिक का प्रयोग किया जाता है। तो साइमल्टेनियसली क्या करते हैं, वो रोटेट भी करते हैं और रेसिप्रोकेट, रोटेट मतलब आपका सर्कुलर मोशन हो गया और रेसिप्रोकेट मतलब ऊपर नीचे का मोशन हो गया, ठीक है। तो आपका ये रोटेट और रेसिप्रोकेट दोनों एक साथ यहाँ पर करते हैं। तो कौन सी प्रोसेस होती है, होनिंग होती है। ड्रिलिंग आप सभी को पता ही है। लैपिंग भी क्या होती है, ये भी सुपर फिनिशिंग प्रोसेस होती है जो कि मोस्टली यूज की जाती है एक्सटर्नल सरफेस सॉफ्ट के लिए। ग्राइंडिंग आप सभी को बेसिकली पता ही है। यहाँ पर जो आपसे मेन क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा क्या जाता है, होनिंग में आपसे पूछा जाता है इसके एब्रेसिव ग्रेन्स के बारे में। जैसे यहाँ पर पूछा जाता है कि सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग किसके लिए करते हैं, एल्युमिनियम ऑक्साइड है तो एल्युमिनियम ऑक्साइड का जो एब्रेसिव है ये किसके लिए प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो होनिंग होता है, होनिंग में हमें क्या ध्यान में रखना होता है, जो हमारा हार्ड ग्रेड होता है, ठीक है, जैसे हमारा क्या हो गया, सिलिकॉन कार्बाइड हो गया, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, जो इसके एब्रेसिव होते हैं काफ़ी हार्ड होते हैं सिलिकॉन कार्बाइड, तो हार्ड है तो इसको किसके लिए प्रयोग करेंगे, तो इसको हम प्रयोग करेंगे लो टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल के लिए, जैसे हो गया आपका कास्ट आयरन हो गया।
एल्युमिनियम ऑक्साइड इसके जो एब्रेसिव ग्रेन होते हैं compare to silicon carbide soft होते हैं, तो सॉफ्ट होते हैं इसलिए इसका प्रयोग करते हैं हम हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल के लिए। याद क्या रखना है, यहाँ पर जस्ट अपोजिट होता है, high tensile strength material like steel के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। या कई बार आपसे ऑप्शन में पूछ लिया कि पूछ लिया जाता है कि जो कोर्स ग्रेन होते हैं और फाइन ग्रेन के एब्रेसिव होते हैं, तो जो कोर्स ग्रेन के एब्रेसिव होते हैं इसका प्रयोग बेसिकली किया जाता है सॉफ्ट मटेरियल की होनिंग के लिए, या फिर कह लीजिए ड्राई होनिंग के लिए। ड्राई होनिंग जब आप नाम लेंगे तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा हैवी डेप्थ ऑफ कट लिए, ज़्यादा मटेरियल रिमूव करना होता है हैवी कट के लिए या ड्राई होनिंग के लिए या सॉफ्ट मटेरियल के लिए कोर्स ग्रेन एब्रेसिव का प्रयोग करते हैं। फाइन ग्रेन एब्रेसिव की बात की जाए तो उसके जस्ट अपोजिट होगा, इसका प्रयोग हार्ड मेटल के लिए करेंगे, बेट होनिंग के लिए करेंगे और लाइट कट के लिए इसका प्रयोग करेंगे। तो आशा करते हैं होनिंग पूरा यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया है कि लैपिंग क्या होती है, तो अभी ऊपर ही हमने डिस्कस किया है क्या होती है, प्रिसीजन फिनिशिंग ऑपरेशन होता है, जो कि बेसिकली किसके लिए प्रयोग करते हैं, जो आपका आउटर सरफेस होता है, एक्सटर्नल सरफेस, उसके लिए बेसिकली प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर यहाँ पर लैपिंग के लिए इसका प्रयोग करते हैं तो लैपिंग कंपाउंड्स का प्रयोग किया जाता है। इसमें भी आपका एब्रेसिव के बारे में पूछा जाता है, जैसे यहाँ पर अगर बात किया जाए एल्युमिनियम ऑक्साइड का, तो वहाँ पर क्या था, होनिंग में हमारा जस्ट अपोजिट था, ठीक है, सॉफ्ट को हार्ड के लिए और हार्ड को सॉफ्ट के लिए। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें आपका सेम होता है, सॉफ्ट है तो सॉफ्ट के लिए, हार्ड है तो हार्ड के लिए। जैसे एल्युमिनियम ऑक्साइड इसके ग्रेन सॉफ्ट होते हैं तो इसका प्रयोग किया जाएगा लो टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल के लिए, जैसे कि आपका हो गया नॉन फेरस मेटल हो गया या सॉफ्ट मेटल हो गया, उसके लिए एल्युमिनियम ऑक्साइड प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट आपका सिलिकॉन कार्बाइड का बात किया जाए तो सिलिकॉन कार्बाइड के ग्रेन्स हार्ड होते हैं तो इसका प्रयोग किया जाएगा आपका हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल के लिए, जैसे आपका स्टील हो गया, ठीक है, या फिर यहाँ पर कास्ट आयरन का भी पूछा जाए तो होनिंग में जब हम कास्ट आयरन की बात करते हैं तो उसमें किसका प्रयोग करते हैं, तो होनिंग में कास्ट आयरन के लिए भी हम सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग करते हैं और लैपिंग में भी हम कास्ट आयरन के लिए सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग करते हैं। ये थोड़ा सा एग्जाम्पशन है जिसको आप ध्यान में रखेंगे, चाहे होनिंग पूछा जाए या लैपिंग पूछा जाए कास्ट आयरन का, तो दोनों में सिलिकॉन कार्बाइड ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब यहाँ होनिंग में क्या था कि आपका अगर लो टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल है तो सिलिकॉन कार्बाइड प्रयोग करते थे, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल के लिए एल्युमिनियम ऑक्साइड प्रयोग करते थे। लेकिन यहाँ पर अपोजिट नहीं, सेम होता है। लो टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल के लिए आपका लो हार्डनेस वाला aluminium oxide, silicon carbide strength काफ़ी ज़्यादा होती है तो high tensile strength material steel के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है डायमंड के बारे में कि डायमंड का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग टंगस्टन कार्बाइड या फिर सिरामिक की होन लैपिंग के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आपसे पूछ लिया जाए कि बोरान कार्बाइड का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो बोरान कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है जितने भी गेजेस होते हैं, प्लग गेज, रिंग गेज, जितने भी आपके गेजेस होते हैं उन सारे गेजेस की लैपिंग के लिए और डाई की लैपिंग के लिए बोरान कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the name of the tool. यहाँ पर आपको एक टूल दिखाया गया, बेसिकली एक लैपिंग टूल है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि किस प्रकार का टूल है। तो जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक क्या काटा गया है, पूरे इसके भाग में एक स्प्लिट ग्रुप कटा हुआ है। तो इसे क्या कहेंगे हम, स्प्लिट बुश लैप कहेंगे। इससे हम क्या कर सकते हैं, इसकी साइज को एडजस्ट कर सकते हैं। जो यहाँ पर स्क्रूज लगे हैं इसके द्वारा हम इसकी साइज को एडजस्ट कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर पूछा गया एक्स से मार्क किए गए भाग का नाम क्या है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो ये चित्र बनाया गया है ये किसका चित्र बनाया गया है। तो ये किसका फिगर है, ये साइन बार का फिगर है, ठीक है, ये साइन बार का फिगर है जिसमें आपका एक ये रोलर हो गया इधर का और एक ये रोलर हो गया इधर का। अब दोनों रोलर का जो सेंटर है, सेंटर डिस्टेंस यहाँ पर दिखाया गया है। तो दोनों रोलर के सेंटर की जो डिस्टेंस होती है वही क्या होती है, साइन बार की लंबाई होती है, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, साइन बार की लंबाई को कहते हैं। किस पे फंक्शन करता है, तो आपका जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है उसके बेसिस पर ये फंक्शन करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आपको एक्स से पूछा गया है, तो यहाँ पर बेसिकली देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको साइन बार का यूज दिखाया गया है। ये आपका बेस में बेसिकली कोई जॉब है, इसका हमें टेपर एंगल मान लीजिए अगर चेक करना है, ठीक है, ये जॉब है जो हमारा, इसका टेपर एंगल चेक करना है। तो यहाँ पर आपका जो ये लगाया गया है क्या है, स्लिप गेज है। डिफरेंट डिफरेंट थिकनेस के यहाँ पर क्या लगाए गए हैं, स्लिप गेज लगाए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो यक्स दिखा रहा है किसको दिखा रहा है, हाइट ऑफ स्लिप गेज दिखा रहा है कि स्लिप गेज की ऊंचाई कितनी है, वही यहाँ पर इसको दिखा रहा है। तो ये स्लिप गेज की जो हाइट है ये किसका काम करती है, परपेंडिकुलर का काम करती है। और जो यहाँ पर ये साइन बार की जो लंबाई होती है ये किसका काम करती है, तो ये आपका हाइपोटेनियस का काम करती है। ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। ये आपका बेसिकली साइन थीटा पर काम करता है, ठीक है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आपसे पूछा गया है अगर साइन बार की लंबाई कितनी है, 100 mm है, ठीक है। और यहाँ पर जो थीटा दिया गया है, जो कोण दिया गया है वो कितना दिया गया है, 25 डिग्री दिया गया है। और 25 डिग्री की जो वैल्यू दी गई है 0.4226 दी गई है। तो यदि साइन बार की लंबाई 100 mm हो और थीटा 25 डिग्री हो जिसकी वैल्यू 0.4226 है, तो यहाँ पर जो स्लिप गेज की ऊंचाई ए है ये कितनी हो जाएगी। तो आप सभी को पता है जो साइन बार काम करता है किस पर काम करता है, ट्रिग्नोमेट्री के प्रिंसिपल पर, बेसिकली ये साइन थीटा पर। तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस। अब साइन थीटा की वैल्यू यहाँ पर कितनी दी गई है, तो साइन थीटा है कितना आपका 25 डिग्री, इसकी वैल्यू कितनी है तो 0.4226, कितनी 0.4226 दी गई है। बराबर में आपको निकालना क्या है यहाँ पर, हाइपोटेन सॉरी परपेंडिकुलर निकालना है, जिसको यहाँ पर किससे दर्शाया गया है, ए से दर्शाया गया है। हाइपोटेनियस मतलब यहाँ पर साइन बार की लंबाई, इसकी वैल्यू कितनी दी गई है, 100 दी गई है। तो यहाँ पर जब आप 100 को इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा आपका 40 2.26 कितना उत्तर आ जाएगा? तो साइन जो स्लिप गेज की ऊंचाई है कितनी आ जाएगी, 42.26 निकल के आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the grade of slip gauge used for inspection purpose. यहाँ पर पूछ लिया गया है कि निरीक्षण कार्य के लिए या फिर इंस्पेक्शन पर्पज के लिए किस स्लिप गेज का प्रयोग किया जाता है। ऊपर वहां से आप पूछा गया था टूल रूम एप्लीकेशन के लिए, यहाँ पर उसका नाम चेंज कर दिया, आपसे क्या पूछ लिया गया इंस्पेक्शन पर्पज के लिए। तो उत्तर हमारा सेम ही रहेगा, क्या होगा, ग्रेड फर्स्ट जो होता है ये इंस्पेक्शन के लिए प्रयोग किया जाता है। ग्रेड जीरो आपका ये कैलिब्रेशन के लिए, ग्रेड डबल जीरो मास्टर के लिए, ग्रेड सेकंड किसके वर्कशॉप के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर what is the method of built of size using slip gauge. यहाँ पर स्लिप गेज का उपयोग करके बेसिकली दो स्लिप गेज को आपस में जोड़ने की जो विधि है उसे क्या कहते हैं, जिसके द्वारा हम डिफरेंट डिफरेंट थिकनेस या हाइट को बिल्ड करते हैं। तो बेसिकली इसे क्या कहा जाता है, रिंगिंग प्रोसेस के नाम से जाना जाता है। इसे क्या कहते हैं, रिंगिंग प्रोसेस के नाम से जानते हो। रिंगिंग स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर स्लिप गेज को हमें प्रॉपरली क्लीन करना होता है। क्लीन किससे करते हैं, तो क्लीन करते हैं चमोइस लेदर या फिर टिश्यू पेपर से। इससे पहले आप कार्बन टेट्राक्लोराइड में उसे धोलकर क्लीन भी कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the finishing process carried out with abrasive stick to correct the profile of internal cylindrical surface. Basically यहाँ पर पूछा गया है अगर आपको क्या करना है इंटरनल, ठीक है, इंटरनल मतलब कोई आंतरिक सरफेस है, सिलेंड्रिकल सरफेस है, तो आंतरिक सिलेंड्रिकल सरफेस का मतलब हो गया कोई होल या कोई बोर है, उसको फिनिश करना है तो आप किसका प्रयोग करेंगे। तो ऊपर ही हमने डिस्कस किया था जब हमें इंटरनल फीचर की फिनिशिंग करनी होती है तो किसका प्रयोग करते हैं, होनिंग का प्रयोग करते हैं। और एक्सटर्नल के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो एक्सटर्नल के लिए बेसिकली लैपिंग का प्रयोग किया जाता है। तो आशा करते हैं ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the hardest of all abrasive metal used for lapping tungsten carbide. यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि टंगस्टन कार्बाइड के लैपिंग के लिए किस अपघर्षक का प्रयोग करते हैं जो कि क्या होता है, सबसे कठोर होता है। तो दोनों से आप देख सकते हो सबसे कठोर कौन होता है, तो सबसे कठोर आपका होता है डायमंड हीरा, या फिर आपका जो टंगस्टन कार्बाइड है या सिरामिक है। तो इन दोनों के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो इन दोनों के लिए भी हम प्रयोग करते हैं किसका, डायमंड का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो चाहे पूछा जाए टंगस्टन कार्बाइड की लैपिंग के लिए, चाहे पूछा जाए सिरामिक की लैपिंग के लिए, तो दोनों के लिए किसका प्रयोग करते हैं, दोनों के लिए ही डायमंड का प्रयोग किया जाता है। ये सबसे क्या होता है, हार्ड होता है। सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग किसके लिए करते हैं, तो इसका प्रयोग किया जाता है हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल जैसे स्टील के लिए। एल्युमिनियम का प्रयोग किसके लिए करते हैं, तो लो टेंसाइल स्ट्रेंथ मटेरियल जैसे आपका हो गया non ferrous metal. Boron carbide का प्रयोग गेज और डाई की लैपिंग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर एक आपको फिगर बनाया गया और पूछा गया इस फिगर का नाम क्या है, इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है, what is the name of instrument. तो यहाँ पर बेसिकली ये आपका क्या है, एक गेज होल्डर है, बेसिकली जो हाइट गेज टाइप होता है वो है, और इसमें यहाँ पर स्लिप गेज को क्या किया गया है, होल्ड किया गया है, ठीक है। यहाँ क्या है, डिफरेंट डिफरेंट स्लिप गेज को होल्ड किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, height gauge with slip gauge holder. Basically क्या है, ये आपका एक हाइट गेज है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट स्लिप गेज को होल्ड करने का प्रोविजन है, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, देख रहे हैं यहाँ पर आपका एक को, कोई एक एंगुलर यहाँ पर पार्ट है जिस पर मार्किंग करते हुए दिखाया गया है। यहाँ पर आपका ये स्क्राइबर फिट है, देख रहे हैं यहाँ पर आपको डायरेक्शन दिखाया गया है कि इस डायरेक्शन में ये मूव कर रहा है और यहाँ पर लाइन को मार्क कर रहा है। तो बेसिकली यह क्या है, आपका हाइट गेज है और जिसमें ऊपर प्रोविजन दिया गया है, यहाँ पर आपके इस स्क्रू की सहायता से डिफरेंट हाइट के स्लिप गेज को यहाँ पर हम फिट कर रहे हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर पूछा गया है what grade of slip gauge used in general workshop. तो सामान्य कार्यशाला में किस ग्रेड का प्रयोग करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में हमने डिस्कस कर लिया था कि जो ग्रेड टू होता है, ग्रेड सेकंड की जो स्लिप गेज होती है, इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो सामान्य वर्कशॉप के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर सरफेस हार्डनिंग करने की एक विधि दर्शाई गई है, यहाँ पर एक फिगर दिया गया है, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक बॉक्स है, बॉक्स में यहाँ पर आपका कंपोनेंट को बंद कर दिया गया है और इसमें क्या किया जा रहा है, हार्डनिंग किया जा रहा है, सरफेस हार्डनिंग। तो ये कौन सी मेथड है इसके बारे में यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पैक कार्बोराइजिंग। चूंकि यहाँ पर क्या कर दिया गया है, बॉक्स में कंपोनेंट को पैक कर दिया गया है उसके मतलब जो मटेरियल्स हैं उसके साथ, तो ये क्या हो जाएगा, पैक कार्बोराइजिंग हो जाएगा, ठीक है। एक एक ऑप्शन को बेसिकली अब यहाँ पर पूछा जा सकता है आपको कि पैक कार्बोराइजिंग में किस मटेरियल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। बेसिकली जब हमें किसी मतलब जिस पे लो कार्बन वाले मेटल्स होते हैं उसके सरफेस पर कार्बन की परसेंटेज मात्रा बढ़ानी होती है तो उसके लिए डिफरेंट टाइप के प्रोसेस होते हैं जिसमें एक आपके पैक कार्बोराइजिंग आता है। तो जब हम यहाँ पर मेटल को इस बॉक्स में सील करते हैं तो इसके साथ आपका कुछ अदर मेटल, कुछ अदर चीज़ें रखते हैं जिसके द्वारा कार्बन क्या होगा, उस सरफेस से निकल के, उस धातु से निकल के आपका इस धातु पर आएगा। तो इसमें किस किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है ये आपसे पूछा जा सकता है। तो इसमें बेसिकली हम किसका किसका प्रयोग करते हैं, तो इसमें जो आपकी मेन चीज़ होती है वो आती है, या तो आपका वुड रख सकते हैं, या बोन, या फिर लेदर, चारकोल, या बेरियम कार्बोनेट, या फिर आप कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, या फिर सोडियम कार्बोनेट। इन सारे चीज़ों में से कोई भी आप चीज़ इसमें क्या कर सकते हैं, रख के पैक कर सकते हैं। क्या क्या, वुड हो गया, बोन हो गया, लेदर हो गया, चारकोल हो गया, calcium carbonate, sodium carbonate, barium carbonate, इन सब का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। इसके साथ इसको फायर क्ले के द्वारा यहाँ पर सील्ड कर दिया जाता है, जैसे यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर सील्ड कर दिया जाता है।
इसको 850 से 950 डिग्री सेल्सियस पे जब हम गर्म करते हैं तो कार्बन परसेंटेज जिस धातु पर हमें बढ़ानी होती है वो आराम से डिपॉजिट हो जाती है। नेक्स्ट अगर नाइट्राइडिंग की बात की जाए तो नाइट्राइडिंग में क्या होता है, इसमें कार्बन की जगह पर आ, हम धातु के सरफेस पे क्या करते हैं, नाइट्रोजन की परसेंटेज मात्रा को बढ़ाते हैं। किसकी जगह पर, कार्बन की जगह यहाँ पर हम क्या करते हैं, नाइट्रोजन की मात्रा को बढ़ाते हैं। फ्लेम हार्डनिंग की बात की जाए तो फ्लेम हार्डनिंग के लिए बेसिकली यहाँ पर जो हीट सप्लाई की जाती है वो ऑक्सी एसिटिलीन टार्च, जिसे आप सी टू एच टू कहते हो, ऑक्सी एसिटिलीन के द्वारा यहाँ पर हीट को सप्लाई करते हैं। और कूलिंग के लिए पूछा जाता है कि फ्लेम हार्डनिंग में हम कूलिंग कैसे करते हैं, तो स्प्रे वाटर का स्प्रे करके यहाँ पर कूल किया जाता है। और फ्लेम हार्डनिंग बेसिकली प्रयोग किया जाता है काफ़ी भा, भारी मतलब लार्ज और हैवी जॉब के लिए। जब बड़ा और भारी जॉब होता है उसके लिए फ्लेम हार्डनिंग का प्रयोग किया जाता है। इसका डिसएडवांटेज होता है कि ये स्मॉल जॉब के लिए सुटेबल नहीं होता है, जो छोटे जॉब होते हैं इसके लिए फ्लेम हार्डनिंग आपकी नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट यहाँ पर बात किया जाए इंडक्शन हार्डनिंग की, तो इंडक्शन हार्डनिंग में बेसिकली हीट हम किसके द्वारा सप्लाई करते हैं, तो यहाँ पर कापर की इंडक्टर कॉइल होती है जिसमें हाई फ्रीक्वेंसी की एसी करंट के द्वारा यहाँ पर हीट को सप्लाई किया जाता है। इंडक्शन हार्डनिंग का बेसिकली एडवांटेज होता है कि इसको हम मास प्रोडक्शन में यूज कर सकते हैं और यहाँ पर स्केल फ्री सरफेस प्राप्त होती है और कोई क्रैकिंग वगैरह की भी समस्या इंडक्शन हार्डनिंग में नहीं आती है। तो आशा करते हैं चारों ऑप्शन आपको क्लियर हो गए होंगे। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the process to refine the structure of steel component? Steel घटक की संरचना को रिफाइन या परिष्कृत करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो बेसिकली यहाँ पर आपसे हीट ट्रीटमेंट पूछा जा रहा है, तो हम सारे ऑप्शन को यहाँ पर एक बाई एक क्लियर कर लेते हैं। तो कोई भी आपकी हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस होती है वो कहाँ से चालू होती है, तो पहले वो चालू होती है हार्डनिंग से, ठीक है। चूंकि हमें क्या करना होता है, सबसे पहले डिजायर्ड हार्डनेस को उसमें डेवलप करना होता है। तो बेसिकली आपसे पूछा जा सकता है कि हार्डनिंग प्रक्रिया क्यों की जाती है, तो सबसे पहले किसी मेटल की हार्डनेस को या उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, या उसे क्या कह सकते हैं बियर रेजिस्टेंस बनाने के लिए, या वो किसी अदर मेटल को कट कर सके, इसके लिए उसमें हम क्या करते हैं, हार्डनिंग की प्रोसेस करते हैं। और हार्डनिंग प्रोसेस करते समय बेसिकली जितने भी प्रोसेस हैं, हार्डनिंग हो, एनीलिंग हो या फिर आपकी नॉर्मलाइजिंग हो, इसमें सबसे पहले हम मेटल को क्या करते हैं, गर्म करते हैं। गर्म करने के लिए बेसिकली जो आपका टेम्परेचर होता है वो लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर या अपर क्रिटिकल टेम्परेचर से 30 से 50 डिग्री सेल्सियस प्लस माइनस के रेंज में यहाँ पर हम गर्म करते हैं। लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर मतलब 723 डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर होता है इसे हम क्या कहते हैं, लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर के नाम से जानते हैं। तो इसके आसपास लगभग गर्म किया जाता है अकॉर्डिंग टू कार्बन परसेंटेज के अनुसार। फिर हार्डनिंग में क्या होता है, हमें बहुत जल्दी से उसको कूल डाउन करना होता है, तो इसके लिए जो आपका मीडियम प्रयोग किया जाता है जैसे वाटर हो गया या ब्राइन सॉल्यूशन सबसे फेमस यहाँ पर होता है कूलिंग करने के लिए या क्वेंचिंग करने के लिए। अब हार्डनिंग के बाद जब हार्ड होता है मेटल तो उसमें क्या होती है, हार्डनिंग के साथ उसमें कुछ ब्रिटलनेस का भी गुण डेवलप हो जाता है, ठीक है। तो उस ब्रिटलनेस के गुण को वहाँ पर रिड्यूस करने के लिए, ब्रिटलनेस को हटाने के लिए और साथ ही साथ जो उसकी टफनेस है उसको रेगुलेट करने के लिए, उसकी हार्डनेस को रेगुलेट करने के लिए जो प्रोसेस की जाती है वो क्या होती है, टेम्परिंग होती है। टेम्परिंग में बेसिकली जो मेटल को हम गर्म करते हैं वो आपका लगभग 200 से 400 डिग्री के रेंज में गर्म करते हैं, 200 से 400 डिग्री सेंटीग्रेड के रेंज में गर्म करते हैं। ये आपका डिपेंड करता है कार्बन परसेंटेज पर। और यहाँ पर जो आपका कूलिंग होता है बेसिकली इसमें हम मोस्टली ऑयल में कूल करते हैं या फिर आपका एयर में कूल करते हैं। जो भी आपके स्टील के कंपोनेंट होते हैं उसको बेसिकली यहाँ पर ऑयल में कूल किया जाता है। अब टेम्परिंग के बाद आपका नेक्स्ट आता है नॉर्मलाइजिंग प्रोसेस। नॉर्मलाइजिंग बेसिकली क्या होता है, जब हम मेटल पे बहुत सारे वहाँ पर प्रक्रियाएं करते हैं, हैमरिंग करते हैं, रोलिंग करते हैं, तो इन सारी प्रक्रियाओं के बाद क्या होती है, उसमें कुछ इंटरनल उसके स्ट्रक्चर जो होते हैं वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाते हैं, उसमें थोड़ा स्ट्रेस और स्ट्रेन डेवलप हो जाती है उसके ग्रेन्स में। तो उसके इंटरनल स्ट्रेस को दूर करने के लिए जो भी हम मेटल पे प्रोसेस करते हैं, चाहे वो हॉट वर्किंग हो या कोल्ड वर्किंग हो, हैमरिंग हो गया, जो भी हो गया प्रोसेस, उसके द्वारा जो भी उसमें इंटरनल स्ट्रेस डेवलप हुई है उसको हटाने के लिए, उसके ग्रेन के साइज को रिफाइन करने के लिए या कह सकते हो उसके स्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए जो प्रोसेस की जाती है वो आपकी क्या होती है, नॉर्मलाइजिंग होती है, ठीक है। इसमें पूछा जाता है कैसे क्वेंचिंग करते हैं, तो इसमें हम मेटल को ईयर रूम टेम्परेचर पर, बहुत ही आपका फेमस ऑप्शन आता है कि ईयर रूम टेम्परेचर पर यहाँ पर क्वेंचिंग की जाती है, ठीक है। तो ईयर रूम टेम्परेचर पर इसमें हम क्वेंचिंग करके आराम से उसकी नॉर्मलाइजिंग करते हैं, ठीक। नेक्स्ट आपका है एनीलिंग। एनीलिंग बेसिकली कब करते हैं, तो एनीलिंग बेसिकली किया जाता है किसी मेटल को सॉफ्ट बनाने के लिए, जिससे उसे आसानी से मशीन किया जा सके। और सॉफ्ट बनाएंगे तो सॉफ्ट के साथ साथ उसकी क्या होती है, डक्टिलिटी भी इंक्रीज हो जाती है। तो मटेरियल को सॉफ्ट बनाने के लिए, उसे ईजी मशीनिंग करने के लिए, या फिर उसकी डक्टिलिटी को बढ़ाने के लिए, या कई बार एग्जाम में पूछा जाता है उसकी इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को भी इंड्यूस करने के लिए जो प्रोसेस होती है वो आपकी होती है एनीलिंग। और एनीलिंग करते समय हम बेसिकली मेटल को कहाँ ठंडा करते हैं, तो इसमें हम बेसिकली याद रखना है आपको कि मेटल को फर्नेस में ही ठंडा कर दिया जाता है, बस शर्त ये होती है कि फर्नेस को स्विच ऑफ कर दिया जाता है। जहाँ पर उसे आपका करंट सप्लाई मिल रहा होता है उसको बंद कर देते हैं फर्नेस के करंट सप्लाई को और उसी में कूल डाउन करते हैं। या फिर फर्नेस में ना हो कि आपको ऑप्शन दिया जाए तो लाइम पाउडर हो गया या फिर आपका ड्राई एसेस हो गया, उसमें भी मेटल को कूल डाउन किया जाता है। तो ये सारे आपकी बेसिकली हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस हैं जो कि किसी ना किसी क्वेश्चन में आपके पूछे जाएंगे फर्दर भी। तो यहाँ पर क्या पूछा गया था कि आपको क्या करना है, ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करना है। तो ग्रेन स्ट्रक्चर रिफाइन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा, अभी हमने आपसे डिस्कस कर लिया बहुत ही पूरे डिटेल में किसका प्रयोग किया जाएगा, नॉर्मलाइजिंग का प्रयोग किया जाएगा ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करने के लिए। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Which method of surface hardening is done in heated salt bath. यहाँ पर पूछा गया है गर्म साल्ट बाथ में कौन सी सरफेस हार्डनिंग प्रोसेस की जाती है। तो बेसिकली यहाँ पर साल्ट का पूरा बाथ है, तो ये क्या हो जाएगा आपका लिक्विड कार्बोराइजिंग हो जाएगा, क्योंकि बात हमारा क्या होगा पूरा लिक्विड फॉर्म में होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लिक्विड कार्बोराइजिंग। अब यहाँ पर भी आपसे पूछा जाता है कि जो लिक्विड कार्बोराइजिंग में हम साल्ट बाथ प्रयोग करते हैं इसमें कौन सा मेटल बेसिकली के क्या क्या पदार्थ होता है, तो इसमें भी आपका सोडियम कार्बोनेट हो सकता है, सोडियम साइनाइड हो सकता है, सोडियम या बेरियम क्लोराइड, इन सभी का जो मिक्सर होता है इसे इसमें प्रयोग किया जाता है। कौन कौन सा, इसमें कई बार आपसे ऑप्शन में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा आपका मतलब पदार्थ है जो कि लिक्विड कार्बोराइजिंग में प्रयोग नहीं करते हैं। क्या क्या हम प्रयोग करते हैं वो आपको ध्यान होना चाहिए। Sodium carbonate, sodium cyanide, sodium chloride, barium chloride, ये चारों का जो मिश्रण होता है इसे प्रयोग किया जाता है। लगभग 800 डिग्री सेल, सॉरी 800 से 900 डिग्री सेल्सियस के रेंज में इसको गर्म करके बेसिकली लिक्विड कार्बोराइजिंग की जाती है। कार्बोराइजिंग का मतलब क्या है, किसी भी जो आपका लो कार्बन परसेंटेज वाला मेटल है उसके सरफेस पे कार्बन की परसेंटेज को बढ़ाना, और जो इसका इंटरनल कोर है वो अभी भी सॉफ्ट ही रहेगा, केवल सरफेस पे कार्बन परसेंटेज की मात्रा बढ़ेगी जिससे उसकी हार्डनेस थोड़ी सी बढ़ जाएगी। यहाँ पर आपका फ्लेम हार्डनिंग हमने पहले बता दिया, कार्बोराइजिंग भी बता दिया, गैस कार्बोराइजिंग बचा है। तो गैस कार्बोराइजिंग में बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर हम इसको हम फर्नेस में रखकर बेसिकली गैस कार्बोराइजिंग की प्रोसेस करते हैं। अब फर्नेस में पूछा जा सकता है कि कौन कौन सी गैसें यूज की जाती हैं, तो इसमें आपका बेसिकली मीथेन हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, एसिटिलीन हो गया, एथिलीन हो गया, तो ये सारी गैसें होती हैं जो इसमें प्रवाहित की जाती हैं। लगभग 1000 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब इसको गर्म करके इन सारे गैसों का वहाँ पर मिश्रण छोड़ा जाता है, तो उससे कार्बन परसेंटेज वहाँ पर बढ़ जाती है। इसका सबसे जो मेन एडवांटेज होता है कि इसमें टाइम बहुत कम लगता है, बहुत ही आपकी क्विक प्रोसेस होती है गैस कार्बोराइजिंग की। Next question, which method of heat treatment improve machinability and ductility in the job. ऊपर अभी हमने सारे मेथड को क्लियर किए हैं, तो यहाँ पर क्या है, मशीनबिलिटी और डक्टिलिटी सुधारना है। तो मशीनबिलिटी और डक्टिलिटी सुधारने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा, आप सभी को क्लियर होना चाहिए। किसका प्रयोग करेंगे, एनीलिंग का प्रयोग करेंगे। एनीलिंग का प्रयोग किया जाता है बेसिकली आपका किसके लिए, मशीनबिलिटी और डक्टिलिटी के गुण को सुधारने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा पूछा गया है what is the disadvantage of flame hardening in the heat treatment process. तो फ्लेम हार्डनिंग का नुकसान क्या होता है, तो हमने आपको ऊपर बताया था कि जो फ्लेम हार्डनिंग होती है बेसिकली काफ़ी हैवी और बड़े जॉब के लिए प्रयोग की जाती है। ये not suitable for small work piece, छोटे वर्क पीस के लिए बेसिकली सुटेबल नहीं होती आपकी फ्लेम हार्डनिंग की जो प्रोसेस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है what is the name of method in metallic coating done by rolling और drawing the layer of metal on the base metal. तो बेस मेटल पर मेटल की परतों को रोल करके या लेयर्स के द्वारा जो उस पर हम धात्विक मेटल की कोटिंग करते हैं उस विधि का नाम क्या होता है? तो बेसिकली इस विधि का नाम होता है आपका क्लेडिंग। इसे क्या कहा जाता है? क्लेडिंग कहा जाता है। और यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसको भी देख लेते हैं। जैसे स्प्रेइंग का मतलब क्या होता है, तो spraying involve using a device to spray a coating material like paint, powder और molten metal onto a metal surface. The metal stick on the surface forming a protective और डेकोरेटिव लेयर। यहाँ पर आपको थोड़ा छोटा दिख रहा होगा, इसको हम बड़ा कर लेते हैं। ऐसा करते हैं, अब आपको यहाँ पर चीज़ें दिख रही होंगी, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर स्प्रेइंग की बात की जाए तो स्प्रेइंग में बेसिकली क्या होता है, किसी भी डिवाइस के द्वारा हम जिस सरफेस पे हमें कोटिंग करती है उस पर पेंट, पाउडर या जो भी आपका मोल्टन मेटल है उसको उस पर क्या करते हैं, स्प्रे करते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, फिर जाके उस सरफेस पे स्टिक हो जाता है और वहाँ पर एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाता है जिससे कि उस सरफेस को प्रोटेक्ट कर सके, ठीक। तो इसमें बेसिकली क्या होता है, हम पाउडर फॉर्म में, ठीक है, उसको क्या करते हैं, स्प्रे कर देते हैं। नेक्स्ट क्लेडिंग हमने अभी ऊपर जान लिया कि जिस भी सरफेस पे हमें क्लेडिंग करनी होती है तो उसमें बेसिकली क्या करते हैं, एक मेटल को दूसरे मेटल पे हम क्या करते हैं, बेसिकली रोलिंग कर देते हैं। तो रोलिंग करने के बाद वहाँ पर हम हीट सप्लाई करते हैं तो दोनों क्या होते हैं, आपस में बॉन्डेड हो जाते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं। तो जिससे क्या होती है, उसकी स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी हो जाती है और जो ऊपरी सरफेस होता है उसको कोरोजन से भी वहाँ पर बचाया जा सकता है। इनेमलिंग की बात की जाए तो enamelling involves a glassy coating on metal. The metal is first coated with powdered glass, then heated until the glass melt and fused to the metal surface. This creates a smooth, durable and often decorative finish. Enamelling में बेसिकली क्या करते हैं, हम जिस भी मेटल पे कोटिंग करनी होती है उस पर हम ग्लास की एक पतली परत लगा देते हैं। फिर उसको क्या करते हैं, काफ़ी हाई टेम्परेचर पर गर्म करते हैं। जब तक गर्म करते हैं कि आपका मेटल क्या होता है, आपको ग्लास फ्यूज होकर उस मेटल पे अच्छे से चिपक ना जाए। इससे बहुत ही अच्छी स्मूथ सरफेस होती है जो कि बनती है। ये काफ़ी ड्यूरेबल होती है और काफ़ी अच्छी भी देखने में लगती है। तो ये जितनी भी आपकी सरफेस है, सॉरी ये जो प्रोसेस है, चाहे स्प्रेइंग हो, क्लेडिंग हो या इनेमलिंग हो, तो बेसिकली क्या करती हैं, हमारे जो मेटल होता है उसको कोरोजन से बचाती हैं, वियर टीयर से बचाती हैं, ठीक है, और जो अन्य प्रकार के डैमेज होते हैं उससे क्या करती हैं, बचाने का काम करती हैं। तो मोस्टली कह सकते हो कि आपकी क्या है, आपकी सरफेस ट्रीटमेंट की विधियां हैं जिसके द्वारा बेसिकली हम उसे कोरोजन से बचा सकते हैं, ठीक। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्या पूछा गया है, which type of key is used in the hub Of pulley has to axial slide on the shaft to some distance. यदि हब या पुली को अच्छे रूप से कुछ दूरी तक शाफ्ट पर स्लाइड करना है तो किसका प्रयोग किया जाता है? तो कल वाली सॉरी अपनी पिछले वाली वीडियो में जो हमारी सेट वन की वीडियो थी फिटर सेकंड थ्योरी की, fitter 2nd Year की, उसमें हमने अच्छे से क्लियर किया है, जितने भी की हैं उसके सारे यूज को हमने अच्छे से क्लियर किया है। तो अगर आपने पिछली वीडियो को नहीं देखा है सेट वन को तो जाकर के देख लीजिएगा, वहाँ पर सारे आपके की के जितने भी टॉपिक हैं सब क्लियर हो जाएंगे। तो जब भी हमें एक्सियल मोमेंट थोड़ा सा चाहिए होता है तो वहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है? फीदर की का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the purpose of normalising? Normalising का उद्देश्य क्या होता है? बहुत ही अच्छे से हमने इसको डिस्कस किया है कि नॉर्मलाइजिंग का उद्देश्य क्या होता है। Remove stress on strain. Stress और स्ट्रेन को डेवलप करना ही क्या कहलाता है? बेसिकली नॉर्मलाइजिंग कहलाता है। Which structure of steel contains zero percent carbon? Steel की किस संरचना में कार्बन परसेंट जीरो होता है? तो बेसिकली आपका होता है फेराइट। फेराइट जो होता है ये आयरन का प्योर फॉर्म होता है, प्योर फॉर्म होता है, इसमें जीरो परसेंट कार्बन होती है और कार्बन ना होने के कारण ये क्या होता है, काफ़ी सॉफ्ट होता है और डक्टाइल होता है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए यहाँ पर पियरलाइट का, तो बेसिकली जो पियरलाइट होता है ये फेराइट और सीमेंटाइट का मिश्रण होता है। ठीक, किसका मिश्रण होता है? फेराइट और सीमेंटाइट, जिसमें फेराइट अट्ठासी परसेंट होता है और सीमेंटाइट बारह परसेंट होता है। ठीक है, और ये काफ़ी स्ट्रांग होता है। ठीक, इसकी शक्ति काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी स्ट्रांग स्ट्रक्चर पियरलाइट होता है। आस्टेनाइट की बात की जाए तो बेसिकली जो आस्टेनाइट है ये जब हम मेटल को क्या करते हैं, अपर क्रिटिकल टेम्परेचर के रेंज में गर्म करते हैं तो उस स्टेट में हमें आस्टेनाइट स्ट्रक्चर प्राप्त होता है। तो बेसिकली जो आस्टेनाइट स्ट्रक्चर है ये भी काफ़ी हार्ड होता है, बट इसमें ब्रिटलनेस का गुण नहीं आता। जैसे बात करो आपको जो पियरलाइट है ये स्ट्रांग है, ठीक है, तो स्ट्रांग है तो इसमें हो सकता है थोड़ा बहुत आपकी कुछ ब्रिटलनेस का गुण हो, लेकिन जो आस्टेनाइट है इसमें आपका हार्ड है बट आपका ब्रिटलनेस का गुण नहीं होता, चूंकि ये क्या है उस हॉट अवस्था में प्राप्त होता है, गर्म कंडीशन में प्राप्त होता है। सीमेंटाइट की बात की जाए तो सीमेंटाइट बेसिकली आपका आयरन और कार्बन का केमिकल मिक्सचर होता है, जिसमें आयरन और कार्बन का जो रेशियो होता है, बेसिकली अगर बात की जाए कि कार्बन और आयरन का रेशियो कितना होता है सीमेंटाइट में, तो ये रेशियो होता है आपका एक रेशियो फोर्टीन। कार्बन अगर एक है तो आयरन कितना होगा, फोर्टीन होगा। परसेंटेज में अगर बात की जाए तो आयरन अराउंड 93.3% होता है और कार्बन आपका अराउंड 6.6% होता है। ठीक, तो ये होता है बेसिकली परसेंटेज। ये भी काफ़ी हार्ड स्ट्रक्चर होता है। अब हार्ड होने के साथ साथ ये क्या होता है, ब्रिटल भी होता है। ठीक, एक बार फिर से देख लेते हैं, फेराइट क्या होता है आपका, बहुत ही सॉफ्ट और डक्टाइल होता है, जीरो परसेंट कार्बन होती है, प्योर आपका आयरन होता है। फिर जो पियरलाइट स्ट्रक्चर है इसमें फेराइट और सीमेंटाइट का मिश्रण होता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर है। आस्टेनाइट जब हम मेटल को गर्म करते हैं तो उस अवस्था में प्राप्त होता है, ये भी काफ़ी हार्ड होता है। सीमेंटाइट बेसिकली कार्बन और आयरन का केमिकल मिक्सचर होता है, वन इस टू फोर्टीन का रेशियो, ये हार्ड के साथ साथ ब्रिटल भी होता है। Next question, what is the name of key. फिर से यहाँ पर आपको एक की का क्वेश्चन दिया गया है, तो ये कौन सी की है, तो बेसिकली ये हमारी कौन सी की है, तो ये शंख की के अंतर्गत आती है, बट यहाँ पर देखो पूरी लंबाई में क्या है, पैरेलल है, तो इसलिए क्या हो जाएगी, पैरेलल शंख की हो जाएगी। जिब हेड की में बेसिकली यहाँ पर एक हेड बना होता है, वुडरफ की जो होती है वो आपकी क्या होती है, सेमी सर्कुलर होती है। टेपर शंख की में क्या होता है, थोड़ा सा थिकनेस में यहाँ पर टेपर होता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एनीलिंग का उद्देश्य क्या होता है, तो एनीलिंग का जो प्रमुख उद्देश्य होता है वो क्या होता है, मेटल को सॉफ्ट करना। मेटल को सॉफ्ट क्यों करना है, क्योंकि अगर मेटल हार्ड होगा तो उसकी मशीनिंग इतनी अच्छे से आप नहीं कर पाएंगे। तो मेटल को सॉफ्ट क्यों किया जाता है कि जिससे कि उसकी मशीनिंग ईजिली की जा सके, उसको आसानी से मशीन किया जा सके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the name of What is the name if the hot steel cooled rapidly to form a new structure? एक नई संरचना बनाने के लिए तेजी से ठंडा होने वाले गर्म स्टील को क्या कहते हैं? तो बेसिकली जब हम स्टील को क्रिटिकल रेंज के रेंज में गर्म करते हैं तो यहाँ पर जो हमारे पास आस्टेनाइट स्ट्रक्चर प्राप्त होता है। अब इस आस्टेनाइट स्ट्रक्चर वाली स्टील को क्या करें, हम बहुत जल्दी से ठंडा कर दें, रैपिडली ठंडा कर दें, तो उससे क्या होता है, जो हमारा ये आस्टेनाइट होता है पूर्ण रूप से पुनः अपने सीमेंटाइट स्ट्रक्चर में नहीं कन्वर्ट हो पाता और ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, तो आस्टेनाइट हमारा मार्टेनसाइट में कन्वर्ट हो जाता है। किस में कन्वर्ट हो जाता है, ये मार्टेनसाइट में कन्वर्ट होता है, जो कि क्या है, बहुत ही हार्ड और ब्रिटल स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, इसीलिए हार्डनिंग के बाद हम क्या करते हैं, ये जो ब्रिटलनेस होती है मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर, इसको टूरासाइट और सोराबाइट में बदलने के लिए यहाँ पर टेम्परिंग की प्रोसेस की जाती है। ठीक है, तो जब गर्म स्टील जो आस्टेनाइट स्ट्रक्चर है इसको रैपिड कूलिंग करेंगे तो क्या बनेगा, मार्टेनसाइट का स्ट्रक्चर यहाँ पर बनेगा, जो कि काफ़ी हार्ड और ब्रिटल होता है। Next question, what is the process to add cutting ability and wear resistance on steel? काटने की क्षमता को जोड़ने के लिए और स्टील पर घिसन का प्रतिरोध उत्पन्न करने के लिए कौन सी प्रोसेस की जाती है? तो काफ़ी अच्छे से हमने इसको डिस्कस किया है। ये क्या होती है, हार्डनिंग प्रोसेस होती है। हार्डनिंग क्यों करते हैं, क्योंकि उसमें कटिंग एबिलिटी पैदा की जा सके, बियर रेजिस्टेंस उत्पन्न किया जा सके। टेम्परिंग में टेम्परिंग को जो ब्रिटलनेस होती है उसको कम करते हैं, हार्डनेस को रेगुलेट करते हैं, टफनेस को इंड्यूस किया जाता है। एनीलिंग में मेटल को सॉफ्ट करते हैं, डक्टिलिटी को इम्प्रूव करते हैं, नॉर्मलाइजिंग में स्ट्रेस स्ट्रेन को रिलीव किया जाता है। Next question, How the mechanical properties of steel like strength, toughness, ductility are affected. तो स्टील के आंतरिक गुणों को किस प्रकार से प्रभावित किया जाता है? तो जो हमारा सबसे पहला प्रोसेस होता है हार्डनिंग। हार्डनिंग के द्वारा बेसिकली ये सारे क्या होते हैं, क्वालिटीज यहाँ पर अफेक्ट होती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर आपको एक लिमिट गेज दिखाया गया है और इस लिमिट गेज का नाम पूछा गया है कि क्या है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे गो और नो गो दोनों क्या हैं, एक ही सिरे पर हैं। तो जब दोनों गो और नो गो सेम सिरे पर होते हैं तो उसे आपका कहा जाता है प्रोग्रेसिव प्लग गेज। क्या कहते हैं उसे? प्रोग्रेसिव प्लग गेज कहते हैं। अब यही आपका एक सिरा कहाँ होता है, इस सिरे पर होता है, तो इसे क्या कहते हैं, डबल एंडेड प्लग गेज के नाम से जानते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the use of ring gauge. Ring gauge का काम क्या है? ठीक है, तो बेसिकली जो रिंग गेज होता है इसका काम होता है किसी भी एक्सटर्नल डायमीटर को चेक करना। एक्सटर्नल मीन्स कोई शाफ्ट है, एक्सटर्नल शाफ्ट है, शाफ्ट के डायमीटर को चेक करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, रिंग गेज का प्रयोग करते हैं। अब यही बात किया जाए कि होल के डायमीटर को चेक करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, तो होल के डायमीटर को चेक करने के लिए प्लग गेज का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, तो रिंग गेज होगा आपके शाफ्ट के डायमीटर को चेक करने के लिए, प्लग गेज होगा होल के डायमीटर को चेक करने के लिए। और यहीं पर पूछ लिया जाए टेपर्ड शाफ्ट का डायमीटर चेक करना है तो टेपर्ड शाफ्ट चेक करना है तो टेपर रिंग गेज चाहिए। और यहाँ पर अगर टेपर होल चेक करना है तो टेपर प्लग गेज चाहिए। अगर इंटरनल थ्रेड चेक करनी है तो आपका थ्रेड प्लग गेज चाहिए। एक्सटर्नल थ्रेड चेक करनी है तो थ्रेड रिंग गेज चाहिए। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आपको एक गेज दिखाया गया है और पूछा गया है ये कौन सा गेज है। तो बेसिकली ये रिंग गेज है और रिंग गेज थोड़ा सा क्या है यहाँ पर आपको टेपर में दिखाया गया। ये देख सकते हैं आपका क्या है, टेपर में है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, यहाँ से भी आप देख सकते हो क्या है आपका टेपर में बना हुआ है, तो क्या है आपका टेपर रिंग गेज। क्या है आपका टेपर रिंग गेज। इसका प्रयोग कहाँ करेंगे, तो टेपर शाफ्ट को चेक करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक और गेज दिखाया गया है, यहाँ पर नाम पूछा गया है, तो इस सिरे पर आपकी थ्रेड कटी हुई है, इस सिरे पर भी थ्रेड कटी हुई है और ये आपका एक्सटर्नल है, मतलब ये इंटरनल थ्रेड को चेक करने के लिए बनाया गया है। तो इंटरनल थ्रेड को कौन चेक करता है, तो थ्रेड प्लग गेज चेक करता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, thread plug gauge, option number दो, स्क्रू थ्रेड प्लग गेज इसका उत्तर हो जाएगा। चेक क्या करेगा, तो ये किसी होल के डायमीटर को चेक करेगा। और रिंग गेज क्या करता है, शाफ्ट के डायमीटर को चेक करता है, thread ring gauge. Next question, double row roller bearing का उपयोग क्यों किया जाता है? जो आपका डबल रो रोलर बेयरिंग होती है ये क्यों उपयोग की जाती है? तो बेसिकली जो हमारा हैवी रेडियल लोड होता है, काफ़ी हैवी आपका भारी लोड होता है रेडियल लोड, तो उसको उठाने के लिए बेसिकली किसका प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर डबल रो रोलर बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, किसका प्रयोग करते हैं, डबल रो रोलर बेयरिंग का प्रयोग करते हैं काफ़ी हैवी रेडियल लोड के लेने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, एक आपको बेयरिंग दिखाई गई है, इसका नाम पूछा गया है कि ये कौन सी बेयरिंग है। तो ये बहुत पतली पतली आपको यहाँ पर बेयरिंग दिख रही होगी, इसका नाम क्या होता है, नीडल बेयरिंग होता है। क्या नाम है इसका, नीडल बेयरिंग होता है। नीडल बेयरिंग का बेसिकली प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जब आपके रेसेस में जो स्थान होते हैं काफ़ी सीमित होते हैं तो उस केसेस में यहाँ पर नीडल बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही पतली पतली होती हैं। बेसिकली अगर बात किया जाए तो जो इसकी लंबाई होती है इसके डायमीटर का लगभग मान से पाँच से दस गुना तक रखी जाती है, बहुत ही पतली पतली होती है। प्रयोग कहाँ करते हैं तो काफ़ी हाई स्पीड और काफ़ी प्रिसाइज वर्क में प्रयोग करते हैं। जैसे आपका एरोप्लेन हो गया तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि एरोप्लेन में किस प्रकार की बेयरिंग का प्रयोग करते हैं, तो होती है नीडल बेयरिंग। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जाए थ्रस्ट बाल बेयरिंग की, कि थ्रस्ट बाल बेयरिंग का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है वर्टिकल थ्रस्ट लोड को लेने के लिए, ठीक है। वर्टिकल जो थ्रस्ट लोड है उसके लिए बेसिकली किसका प्रयोग किया जाता है, तो उसके लिए प्रयोग किया जाता है थ्रस्ट बाल बेयरिंग का। नेक्स्ट टेपर रोलर बेयरिंग की बात की जाए कि टेपर रोलर बेयरिंग का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जब आपका जो एक्सियल लोड है वो रेडियल लोड की अपेक्षा थोड़ा सा ज़्यादा होता है, ठीक है। जो आपका एक्सियल लोड है ये ज़्यादा होता है किसकी अपेक्षा में, रेडियल लोड के, तो वहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है, तो वहाँ पर टेपर रोलिंग टेपर रोलर बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जैसे आपका हाई एक्सियल थ्रस्ट सॉरी मतलब एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो आपका कहाँ पर प्रयोग करेंगे, तो जहाँ पर आपका एक्सियल लोड काफ़ी ज़्यादा होगा, या कह सकते हैं जो हैवी ड्यूटी होती हैं, जो ऑटोमोबाइल सेक्शंस होते हैं, वहाँ पर किसका प्रयोग करते हैं, तो टेपर रोलर बेयरिंग का प्रयोग करते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि यदि एक्सियल लोड क्या है रेडियल लोड से ज़्यादा है तो उस केस में किस बेयरिंग का प्रयोग करेंगे, तो टेपर रोलर बेयरिंग का प्रयोग करेंगे। एंगुलर कॉन्टैक्ट बाल बेयरिंग, इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो इसका प्रयोग दोनों प्रकार के लोड को एक साथ मैनेज करने के लिए, जो एक्सियल लोड है एक्सियल लोड के साथ साथ रेडियल लोड, इन दोनों लोड को बैलेंस रूप से लेने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो एंगुलर कॉन्टैक्ट बाल बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है। इसके प्रयोग से हम एक्सियल थ्रस्ट के साथ साथ रेडियल लोड को भी हम मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक्स से मार्क भाग को पूछा गया है, तो बेसिकली आपको ये बेयरिंग का कट सेक्शन दिखाया गया है, तो यहाँ पर एक्स क्या है ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो एक्स बेसिकली यहाँ पर आपका क्या है, ये आपका हो जाएगा केज, बेसिकली क्या हो जाएगा आपका, ये बाल का केज हो जाएगा, ठीक। सॉरी सॉरी बाल का केज नहीं, आपका ये बाल सेपरेटिंग केज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बाल का सेपरेटिंग केज हो जाएगा। एक एक पार्ट को देख लेते हैं। तो ये जो आपका बेसिकली आउटर वाला है इसको हम क्या कहते हैं, आउटर रेस कहते हैं। यहाँ पर जो इनर वाला है इसे हम इनर रेस कहते हैं। जो आपका कुछ इस प्रकार से बना हुआ है गोला गोला, इसे हम क्या कहते हैं, केज कहते हैं। और केज को सेपरेट करने वाला ये आपका क्या हो जाएगा, बाल सॉरी सेपरेटिंग केज हो जाएगा। क्योंकि इसी में हम क्या करते हैं, बॉल को होल्ड करते हैं। देखो यहाँ पर बॉल को होल्ड किया गया है, ठीक है।
तो ये आपका क्या हो गया, बाल सेपरेटिंग केज हो गया। अब यहाँ पर पूछा जाए अगर आपसे कि जो बाल केज होते हैं ये किसके बने होते हैं, तो बेसिकली आपके ब्रास हो गया, स्टील हो गया, प्लास्टिक हो गया, इससे बने होते हैं। अब इसका काम क्या होता है केजेस का, तो इसका काम होता है कि जो भी आपके रोलिंग एलिमेंट बॉल होते हैं उसको एक स्थान पर रखते हैं, ठीक है। जो आपका इनर रेस है या आउटर रेस है, इसका काम क्या होता है, तो बेसिकली आपका क्या करता है, गाइडिंग के रूप में काम करता है। जो भी यहाँ आपके रोलिंग एलिमेंट होते हैं उसको गाइड करने का काम करता है कि क्या करना है, आपको इसी पाथ में मूव करना है, ना इससे बाहर जाना है ना इससे अंदर जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली ये क्या है, ये आपका आउटर हो गया, ये इनर हो गया। तो जो भी रोलिंग एलिमेंट है वो क्या होगा, इसी के बीच में आपका रोल करेगा। ये दोनों क्या करेगा, रोलिंग एलिमेंट को गाइड करने का काम करता है, ठीक है। ये basically chrome steel and nickel chrome steel के आपकी ये इनर और आउटर केस बनाए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लाइट लोडिंग और कम गति के एप्लीकेशन के लिए कौन सी बेरिंग प्रयोग की जाती है? Which bearing material is used for light loading and low speed application. तो जब भी आपकी लाइट लोडिंग की बात होगी, लो स्पीड एप्लीकेशन की बात होगी, तो वहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है, कास्ट आयरन का प्रयोग किया जाता है। जो कास्ट आयरन की बेरिंग होती है उसका प्रयोग काफ़ी हल्के लोड के लिए और कम गति के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आपका जो ब्रोंज की बेरिंग होती है उसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो ब्रोंज की बेरिंग का प्रयोग किया जाता है अधिक गति और अधिक लोड के लिए। जब आपकी गति भी अधिक हो और लोड भी अधिक हो तो वहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है, तो वहाँ पर बेसिकली आपका ब्रोंज वाली बेरिंग का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है। यहाँ पर बेसिकली और दो ऑप्शन है, कैडमियम बेस्ड एलॉय के बारे में पूछा गया है। तो कैडमियम बेस्ड एलॉय के बेरिंग का प्रयोग किया जाता है जहाँ पर आपका टेम्परेचर काफ़ी अधिक हो और उसके साथ साथ आपका स्पीड भी अधिक हो। तो high temperature and high load carrying capacity के लिए कैडमियम बेस्ड एलॉय बेरिंग का प्रयोग किया जाता है। कॉपर एंड लेड की बात की जाए तो कॉपर बेसिकली आपका एक कंडक्टर मटेरियल है, तो इसलिए बेसिकली इसका प्रयोग अगर इसकी बात की जाए तो कैडमियम बेस्ड एलॉय से भी काफ़ी अधिक आपका यहाँ पर लोड ले सकता है, ठीक है। तो इसका प्रयोग हैवी ड्यूटी एप्लीकेशन के लिए करते हैं, जैसे कि कनेक्टिंग रॉड हो गया या टरबाइन हो गई, तो आपकी इलेक्ट्रिक मोटर हो गई, उसमें copper and lead alloy bearing का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस बेयरिंग में लोडिंग जो है बेयरिंग अक्ष के पैरेलल या समानांतर होती है? Which bearing carry the load parallel to its axis of the bearing, ठीक है। तो कौन सी बेयरिंग होती है जिसमें जो लोडिंग है वो बेयरिंग अक्ष के पैरेलल होती है? मान लो ये आपका क्या है, कोई बेयरिंग है, ठीक है, जस्ट हम आपको एग्जांपल शाफ्ट का है, ठीक है, इसमें कोई बेयरिंग है तो आपकी ये कोई एक्सिस है, ठीक है, ये हमने क्या बना दिया, एक्सिस बना दिया। अब जो लोड लग रहा है वो उसके क्या लग रहा है, पैरेलल लग रहा है, ठीक है। पैरेलल मतलब हो गया जीरो डिग्री, ठीक है, इस डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है, जो इस डायरेक्शन में लोड लोड लग रहा है, ठीक है। तो जो इस प्रकार से लोड लगता है इसको सहन करने के लिए कौन सी बेयरिंग यहाँ पर प्रयोग की जाती है, यही इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है। तो इस प्रकार के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, थ्रस्ट बेयरिंग का प्रयोग करते हैं। थ्रस्ट का मतलब ही होता है, थ्रस्ट लोड का मतलब क्या होता है, वो लोड जो कि क्या हो, एक्सिस के जो बेयरिंग एक्सिस है उसके क्या हो, पैरेलल हो, जीरो डिग्री पर हो, तो उसे क्या कहेंगे, थ्रस्ट लोड कहेंगे। अब यहीं पर अगर आपसे पूछा जाए कि जो रेडियल लोड होता है वो क्या होता है, तो रेडियल लोड बेसिकली आपका सभी दिशाओं से लगता है, जो चारों दिशाओं से लोड लगता है वो क्या होता है, रेडियल लोड होता है। अब जर्नल बेयरिंग की बात की जाए अगर कि जर्नल बेयरिंग क्या होता है, तो जब यहाँ पर जो आपकी लोडिंग होती है शाफ्ट के एक्सिस के परपेंडिकुलर होती है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से आ जाए, ठीक है, लंबवत। अगर जो आपका लोड है वो शाफ्ट के एक्सिस के लंबवत लगे तो उसको हम क्या कहेंगे, उसके लिए हम जर्नल बेयरिंग का प्रयोग करेंगे। तो आशा करते हैं क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट, हार्ड जर्नल के लिए कौन सा बेयरिंग मटेरियल उपयुक्त होता है, तो जब भी हार्ड जर्नल की बात की जाएगी तो वहाँ पर हम प्रयोग करेंगे एल्युमिनियम एलॉय का। किसका प्रयोग करेंगे, एल्युमिनियम एलॉय की बेयरिंग का प्रयोग किया जाएगा। सिंटर्ड एलॉय की बात की ली जाए तो सिंटर्ड एलॉय बेसिकली आपका ये सेल्फ लुब्रिकेटिंग टाइप मटेरियल होता है, तो जहाँ पर भी आपका लुब्रिकेशन देने में कठिनाई होती है, ईजिली आप वहाँ पर लुब्रिकेंट सप्लाई नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे केसेस में किसका प्रयोग किया जाता है, तो सिंटर्ड एलॉय वाली बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है। बाकी कॉपर लेड एलॉय और कैडमियम बेस्ड एलॉय को हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो ये थे आपके 38 क्वेश्चन किससे, ट्रेड थ्योरी से। अब इसके बाद यहाँ पर आपको workshop calculation science, employability skill के क्वेश्चन बाकी रह गए। तो चलिए डिस्कस करते हैं वर्कशॉप कैलकुलेशन के क्वेश्चन को। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपको क्लास कैसी लग रही है, क्या इसमें इम्प्रूवमेंट्स किया जा सकता है। तो यहाँ पर वृत्त की परिधि का सूत्र पूछा गया है, formula for circumference of a circle. तो जब भी आपको क्या करना है, किसी भी चीज़ की परिधि निकालनी, परिधि मतलब वो टोटल है, जैसे ये आपका टोटल यहाँ से आपका मान लो कितना आपका ये लंबाई है, ठीक है, तो यही आपका, जैसे मान लो कोई एक हमारी रस्सी है, ठीक है, हमारी रस्सी है, और इसी रस्सी को हम क्या किए, कुछ इस सर्कल के रूप में मोड़ दिए, ठीक है, तो यही हो जाती है, उसकी क्या हो जाती है, परिधि हो जाती है, ठीक है। अब इसी को क्या करो, आप ओपन कर दो कुछ इस प्रकार से, तो आपकी कितनी लंबी वही उसकी परिधि हो जाएगी। तो वृत्त की परिधि को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो उसका फार्मूला होता है टू पाई आर. क्या फार्मूला होता है, टू पाई आर, जहां पर पाई की वैल्यू होती है तीन दशमलव एक चार या फिर बाईस बटा सात कह सकते हो, और आर क्या है, आर उसका रेडियस है, ठीक है, आपका आर क्या है, रेडियस है, किसका, सर्किल का।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात की जाए, यहाँ पर वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला पूछा गया है। तो क्षेत्रफल बेसिकली मतलब ये हमारा कितना स्थान घेर रहा है, ये वृत्त हमारा कितना स्थान घेर रहा है, वही उसका क्या होता है, क्षेत्रफल होता है, ठीक है। तो क्षेत्रफल की बात की जाए तो क्षेत्रफल फार्मूला क्या होता है आपका, तो क्षेत्रफल का होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. कई बार आपका यहाँ पर पाई आर स्क्वायर ना दिया जाए तो आपको पता है आर क्या होता है, तो आर बराबर होता है डी बाई टू, मतलब डायमीटर का आधा होता है रेडियस। तो अगर हम आर की जगह पर क्या रख दें, डी बाई टू रख दें, तो इसका जब स्क्वायर करोगे तो ये आपका टोटल फार्मूला निकल के आ जाएगा pi D square by four. तो ये भी आपको एग्जाम में दिया जा सकता है, ठीक है। तो आप दो फार्मूले से निकाल सकते हो क्षेत्रफल, या तो पाई आर स्क्वायर से या pi D square by four से, जहां पर डी क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा, आर क्या हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बात की जाए, which line is called chord, कौन सी लाइन यहाँ पर आपकी जीवा है। तो वृत्त के बहुत सारे यहाँ पर आपके पैरामीटर्स होते हैं, उसको आप देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पर अगर बात की जाए, जैसे ये आपका जो ए बी लाइन है, ठीक है, ए बी लाइन है, तो यही आपकी क्या है, वृत्त की जीवा है। जीवा बेसिकली क्या होती है, वृत्त के किसी दो बिंदुओं को मिलाती है, ठीक है। वृत्त के किसी दो बिंदुओं को जो आपकी मिलाती है वही क्या कहलाती है, वो आपकी बेसिकली जीवा कहलाती है। अब वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, जो वृत्त का केंद्र से होकर गुजरती है, वही क्या होती है, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है, जो आपकी क्या होता है, डायमीटर होता है, ठीक है। अब वृत्त के केंद्र और वृत्त के किसी एक अन्य बिंदु को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसकी क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। तो ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। तो यहाँ पर क्या है, जो ए बी है यही क्या है, उसकी आपकी जीवा है। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ से सही हो जाएगा। Next question, which type of stress, यहाँ पर बेसिकली जो आपका एक सीट मेटल दिखाया गया रिवेटिंग का, तो इसमें क्या है, सीट पर एक इस डायरेक्शन में नीचे वाली प्लेट पर आपका मान लो राइट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है और ऊपर वाले प्लेट पर क्या हो रहा है, लेफ्ट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है। तो इस प्रकार जी की जो यहाँ पर रिवेटिंग है, इस पर जो इस प्रकार का यहाँ पर फोर्स लगाकर दोनों दिशाओं में इसको खींचा जा रहा, सॉरी दोनों दिशाओं में इसको क्या कर रहे हैं हम, स्ट्रेच कर रहे हैं। तो वहां पर जो बेसिकली यहाँ पर जो स्ट्रेस डेवलप होगा या कौन सा स्ट्रेस होगा, यही यहाँ आपसे पूछा गया है। तो ये क्या हो जाएगा, शियर स्ट्रेस हो जाएगा। इसको हम क्या कहेंगे, शियर स्ट्रेस कहेंगे। अब अदर ऑप्शन जो यहाँ पर दिए गए हैं उसको देख लेते हैं। अगर टेंसाइल स्ट्रेंथ स्ट्रेस की बात की जाए तो टेंसाइल स्ट्रेंथ मान लीजिए आपका कोई एक प्लेट है, उसको आप क्या कर रहे हो, इस डायरेक्शन में खींच रहे हो या मान लो इस डायरेक्शन में खींच रहे हैं, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, टेंसाइल स्ट्रेस हो जाएगा, ठीक। कंप्रेसिव स्ट्रेस की बात की जाए तो कंप्रेसिव में आपका ये कोई प्लेट है या कोई मेटल है, इसको आप इधर से प्रेस करो और फिर क्या करो, इधर से प्रेस करो, तो इसको दबाना बेसिकली दबाने से जो इसके अंदर स्ट्रेस डेवलप होगा वो क्या होगा, यहाँ पर शियर स्ट्रेस होगा। टॉर्जनल स्ट्रेस क्या है, बेसिकली इसी को हम क्या करें, यहाँ पर आपका टॉर्क देखकर इसको हम ट्विस्ट करने का काम करें, इसको क्या करें हम मरोड़ें, घुमाएं, तो वहां पर जो स्ट्रेस डेवलप होगा उसे क्या कहेंगे हम, टॉर्जनल टार्जनल प्रतिबल के नाम से, टार्जनल स्ट्रेस के नाम से जानेंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं क्लियर हो गया होगा। जब यहाँ पर दोनों अलग अलग कोनों पर अलग अलग दिशाओं में यहाँ पर जो फोर्स लगाकर स्ट्रेस डेवलप होता है, ये आपका हो जाता है शियर स्ट्रेस। और सेम आपका जो प्लेट है यहाँ पर जो आपका फोर्स लगता है इससे टेंसाइल, कंप्रेसिव दबाने से, और टॉर्जनल क्या होता है, घुमाने से जो स्ट्रेस डेवलप होती है। Next question, what is the unit of strain. Strain की यूनिट क्या होती है, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, विकृति कहते हैं। तो इसके लिए आपको इसका फार्मूला पता होना चाहिए कि स्ट्रेन हम कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो स्ट्रेन बेसिकली क्या होता है, ये होता है लंबाई में परिवर्तन, लंबाई में परिवर्तन डेल्टा एल बटा प्रारंभिक लंबाई, ठीक है। तो ये क्या होता है, लंबाई में परिवर्तन बटा प्रारंभिक लंबाई। इससे हम क्या कर सकते हैं, विकृति को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो कि दोनों लंबाई है, चाहे मीटर में लो सेंटीमीटर में लो, तो क्या है, एक रेशियो है, तो दोनों क्या होता है आपस में उसका यूनिट कट हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पर इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, स्ट्रेस की कोई भी यूनिट नहीं होती है, ठीक। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। क्यों नहीं होती, क्योंकि ये क्या है, एक रेशियो है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लंबाई में परिवर्तन को किस संकेत से दिखाया जाता है, तो इसको डेल्टा एल के द्वारा दिखाया जाता है। किससे दिखाते हैं, delta L. Delta L basically क्या होता है, जो आपकी अंतिम लंबाई माइनस प्रारंभिक लंबाई, यही क्या हो जाएगा, डेल्टा एल हो जाएगा। नीचे यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाया गया, पूछ रहा है किसका फिगर है बेसिकली बॉयलर एप्लीकेशन के लिए। तो ये ना तो आपका स्नेप हेड है, ना पैन हेड है, ना कोनिकल है, तो क्या हो जाएगा, स्टिपल हो जाएगा, ठीक। बेसिकली आपके जो रिवेट्स हैं इसको भी हमने अपने पिछले वाले वीडियो में अच्छे से यहाँ पर क्लियर किया है सेट वन में, तो उसको देखकर आप अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। रिवेट जॉइंट क्या होता है, तो इसको भी हमने काफ़ी अच्छे से मतलब डिस्कस किया था अपने पिछले वाली वीडियो में कि अगर रिवेटिंग की बात की जाए या फिर सोल्डरिंग की बात की जाए तो ये दोनों क्या होती हैं, सेमी परमानेंट के अंतर्गत आती हैं। और परमानेंट के अंतर्गत आपका वेल्डिंग आ जाता है, ब्रेजिंग आ जाता है। टेम्परेरी में नट बोल्ट स्क्रू की स्टड जितनी चीज़ें होती है किसमें आ जाती हैं, टेम्परेरी में आ जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक और रिबेट दिया गया है, उसको पहचानना है कि यहाँ पर कौन सा रिबिट दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग चित्र देखकर पहचान सकते हैं कि कौन सा रिबिट है। तो ये बेसिकली स्नैप हेड रिबिट है, जिसका प्रयोग हम आपका बेसिकली कहाँ करते हैं, तो जो आपका नॉर्मल फैब्रिकेशन वर्क होता है वहाँ पर स्नैप हेड रिबिट का प्रयोग किया जाता है, ठीक। पैन हेड रिबिट की बात की जाए तो कहाँ करते हैं, यहाँ पर हम हैवी स्ट्रक्चरल वर्क में पैन हेड का रिवेट का प्रयोग करते हैं। काउंटर सिंक प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जब आपको सरफेस के लेवल से क्या होना है, नीचे रहना है, प्रोजेक्शन से बचना है, तो वहाँ पर किसका प्रयोग करते हैं, काउंटर सिंक रिवेट का प्रयोग करते हैं। फ्लैट हेड हो गया आपका लेवल में रहने के लिए।
Next, which material pipe is used for drainage pipeline. तो ड्रेनेज पाइपलाइन के लिए किस मटेरियल का प्रयोग किया जाता है यहाँ पर पूछा गया है। तो ड्रेनेज पाइप के लाइन के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? PVC, polyvinyl chloride, PVC pipe का प्रयोग किया जाता है यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो अदर पाइपें दी गई हैं उसके बारे में बात किया जाए कि और किसका प्रयोग कहाँ पे करते हैं, तो जैसे आपकी ब्रास की पाइप हो गई, तो ब्रास की पाइप का कहाँ प्रयोग करेंगे, तो बेसिकली जो एरोप्लेन में होते हैं जो पाइपें प्रयोग की जाती हैं वहाँ पर ब्रास की पाइप का प्रयोग किया जाता है और इसमें बेंडिंग का गुण नहीं पाया जाता। GI pipe, galvanised iron pipe, इसकी बात की जाए तो जो पीने की पानी की लाइन होती है, ठीक है, उसके लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो जीआई पाइप का प्रयोग करते हैं, ठीक है। स्टील पाइप आपका नॉर्मल यूज के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, which of the following use to block the pipe at one end. Pipe के सिरे को एक, मतलब पाइप के एक सिरे को ब्लॉक करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो मान लीजिए आपकी कोई पाइप है तो इसमें दो कंडीशन होती है, एक तो है कि आपके इसके बाहर थ्रेड कटी हो, एक है आपके इसके अंदर थ्रेड कटी हो। तो यहाँ पर बेसिकली आपका ब्लॉकिंग का एक ही यहाँ पर ऑप्शन ही दिया गया है हमारा प्लग, जिसका प्रयोग हम करते हैं बेसिकली पाइप को ब्लॉक करने के लिए। अब प्लग में क्या होता है, प्लग में हमारे एक्सटर्नल थ्रेड कटी होती है, तो ऐसी पाइप जिसमें इंटरनल थ्रेड कटी होगी उसके एक सिरे को ब्लॉक करने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, प्लग का प्रयोग यहाँ पर करेंगे, ठीक। क्या करेंगे, प्लग का प्रयोग करेंगे। और अगर मान लो पाइप में हमारी एक्सटर्नल थ्रेड है तो उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, कैप का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कैप में हमारी क्या होती है, अंदर की थ्रेड कटी होती है। तो यदि आपके पाइप पे बाहरी थ्रेड है उसको क्लोज करना है तो कैप यूज करेंगे, और यदि आपके पाइप में अंदरूनी थ्रेड है उसको क्लोज करना है तो किसका प्रयोग करेंगे, प्लग का प्रयोग करेंगे। यूनियन की बात की जाए तो बेसिकली यूनियन का काम क्या होता है, तो ये ज्वाइनिंग का काम करता है, ठीक है। दो पाइप लाइनों को आपस में क्या कर सकता है, ज्वाइन का काम करता है। और जब मान लीजिए कोई बीच में कोई खराबी हो गई पाइपलाइन को, तो ईजिली वहां पर खोल करके उसको रिपेयर किया जा सकता है। रिड्यूसर का यूज क्या होता है, तो दो डिफरेंट डायमीटर की पाइप को जोड़ने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, रिड्यूसर का प्रयोग करते हैं। कपलिंग क्या होता है, तो ये भी कहाँ करते हैं, हम यूज करते हैं, तो जो बड़ी बड़ी पाइपलाइनें होती हैं उसको आपस में जोड़ने के लिए कपलिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर अब आपका ये अभी ईडी के क्वेश्चन चल रहे हैं basically. Which of the following accommodates four pipe in a pipe fitting, निम्नलिखित में से कौन सा पाइप फिटिंग है जो कि चार पाइपों को एक साथ समायोजित करता है। तो जैसे मान लीजिए एक इधर से पाइप हो गई, एक आपकी पाइप नीचे हो गई, एक आपका इस साइड से हो गया और एक आपका इस साइड से हो गया। तो ये चार पाइपों को एक साथ आपको जोड़ना है तो किसका प्रयोग किया जाएगा, ये आपसे यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ठीक है।
क्या है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक पाइप फिटिंग है जो कि चार पाइपों को क्या करती है, समायोजित करने का काम करती है। तो क्या हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं जब आप चार पाइप बनाते हो तो यहाँ पर फिगर क्या बनता है, क्रॉस का बनता है। तो ये क्या हो जाएगा, क्रॉस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, यूनियन क्या है, अभी ऊपर हमने डिस्कस किया कि पाइप को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। एल्बो बेसिकली क्या है, तो एल्बो जो हमारी ये जो पाइपलाइन है इसको हमें 90 डिग्री में बेंड करना होता है थोड़े से रेडियस के साथ, तो वहाँ पर एल्बो का प्रयोग किया जाता है। टी क्या है, तो टी बेसिकली किसी पाइपलाइन से जब हमें 90 डिग्री पर एक ब्रांच पाइपलाइन निकालनी होती है तो वहाँ पर टी का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट यहाँ पर अब आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का क्वेश्चन आ गया जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा। ऊपर अभी हमने थ्योरी के क्वेश्चन देख लिए, वर्कशॉप कैलकुलेशन के क्वेश्चन देख लिए, ईडी के क्वेश्चन देख लिए। अब यहाँ पर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का आपका क्वेश्चन स्टार्ट होता है। पहला question, complete the sentence with suitable describing word. यहाँ पर कोई एक डिस्क्राइबिंग वर्ड लेना है और आपको सेंटेंस को कंप्लीट करना है। It is a dash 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 neighbourhood, one need not to fear. तो यहाँ देख सकते हो फियर करने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है। अब डरने की ज़रूरत नहीं है मतलब कैसा क्या होगा, माहौल सेफ होगा। ठीक, इससे आप रिलेट कर सकते हो। तो it is a safe neighbourhood. ठीक है, ये आपका क्या है, एक सुरक्षित, आसपास का सुरक्षित इलाका है, आसपास सुरक्षित है। One need not to fear, यहाँ किसी को डरने की डरने की ज़रूरत नहीं है। तो फियर है आपका, डरने की ज़रूरत नहीं है। तो डरने की ज़रूरत नहीं मतलब माहौल कैसा होगा, सेफ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। There is not any amusement park in the area, it is ये। तो बेसिकली ये कह रहा है देयर इज नॉट एनी, यहाँ पर कोई नहीं है अम्यूजमेंट पार्क, कोई मनोरंजन वाला पार्क यहाँ पर नहीं है। अम्यूजमेंट का मतलब होता है मनोरंजन। ठीक है, तो मनोरंजन वाला यहाँ पर कोई मनोरंजक पार्क नहीं है। मनोरंजन नहीं है तो चीज़ें क्या होगी, बोरिंग होंगी। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बोरिंग हो जाएगा। तो there is not any amusement park in the area, so it is a boring place. ये प्लेस क्या है आपका, बोरिंग है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्या है, there is a factory in the area. Area में क्या है, यहाँ पर एक फैक्ट्री लगी है। तो जहाँ पर फैक्ट्री होगी तो फैक्ट्री से क्या है, काफ़ी सारा धुआं निकलेगा। अब धुआं निकलने से वहाँ का जो वायु है, एटमॉस्फेयर है, वो क्या हो जाएगा, प्रदूषित हो जाएगा। ठीक है, तो एटमॉस्फेयर क्या हो जाएगा, प्रदूषित हो जाएगा। So there is a factory in the area, so the air is polluted. वहाँ पर हवा कैसी है, प्रदूषित है। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। There is water scarcity in the locality. Scarcity का मतलब होता है कमी है। तो यहाँ पर लोकेलिटी में क्या है, पानी की कमी है। सो जब पानी की कमी क्या होगी तो फिर क्या हो जाएगा, एरिया ड्राई हो जाएगा। So there is water scarcity in the locality, so the area is dry. यहाँ पर एरिया क्या हो जाएगा आपका, ड्राई हो जाएगा, सूखा हो जाएगा।
नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, यहाँ पर भी आपको सेंटेंस को कंप्लीट करना है। The transportation to some rural areas is difficult as the roads are. अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि कुछ ऐसे ग्रामीण इलाके हैं जहाँ पे जो परिवहन की सुविधा वो क्या है, बहुत ही डिफ़िकल्ट, बहुत ही मुश्किल है। मुश्किल क्यों है? क्योंकि वहाँ के रोड कैसे हैं, अब रोड कैसे होंगे तो मुश्किल होगा, ड्राई होंगे कि पॉल्यूटेड होंगे या बोरिंग होंगे या अनइवन होंगे। तो ड्राई रोड सूखा से कोई मतलब नहीं है, पॉल्यूशन से मतलब नहीं, बोरिंग से मतलब नहीं है। यहाँ पर रोड क्या है, अनइवन है। अनइवन का मतलब हो गया ऊबड़ खाबड़ रोड है आपके। तो रोड ऊबड़ खाबड़ अनइवन होने से ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा वहाँ पर इजीली उपलब्ध नहीं है। Next, what help us to maintain the balance between mental and physical activity. वो आपकी बेसिकली कौन सी चीज़ होती है जो आपके मेंटल और फिजिकल एक्टिविटी के बीच यहाँ पर बैलेंस बनाने का काम करती है, तो आपकी होती है हॉबीज़। जो आपकी आदतें होती हैं, चाहे पढ़ने की आदत हो, खेलने की आदत हो, संगीत सुनने की आदत हो, जो भी आपकी आदतें होती हैं बेसिकली क्या करती हैं, आपके जो मेंटल होता है और जो फिजिकल होता है, इन दोनों के बीच बैलेंस बनाने का काम करती हैं। जो आप फिजिकली वर्क करके काफ़ी थक हार जाते हैं तो उस केस में आप क्या करते हैं, गाना सुनते हैं, पिक्चर देखते हैं, अपनी हॉबी को फॉलो करते हैं, जिससे फिर आपका जो होता है थोड़ा स्ट्रेस लेवल कम हो जाता है। Next question, when you meet the instructor inside और outside the ITI it is. जब आप अपने जो आपके ITI इंस्ट्रक्टर उनसे, चाहे आप ITI के अंदर मिलें या ITI के बाहर मिलें, तो जो उनके साथ कम्युनिकेशन होता है, जो भी चीज़ें होती हैं वो कैसा होता है, फॉर्मल होगा कि इनफॉर्मल होगा। तो ये क्या होगा, हमेशा फॉर्मल होगा, चाहे आप उनसे अंदर मिलें चाहे आप उनसे क्या मिलें, बाहर मिलें, आपका जो चीज़ें होंगी क्या होंगी, फॉर्मल ही होंगी, ठीक है, एक पूरा नियम कानून के साथ ही रहेगा। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Role models dash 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 people to follow them. Basically role model क्या करते हैं जिससे कि लोग उन्हें फॉलो करते हैं, तो रोल मॉडल आपको क्या करते हैं, इंस्पायर करते हैं। Role model inspire people to follow them. Elevate करते हैं, एलिवेट मतलब होता है उठाना, इंस्ट्रक्ट मतलब निर्देश करना, मोटिवेट मतलब उत्साहित करना। तो रोल मॉडल का काम क्या होता है, इंस्पायर करना, आपको प्रेरित करते हैं जिससे कि आप उन्हें क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। अब जो भी आपका चाहे फिल्म सेलिब्रिटी हो, स्पोर्ट्स का हो, तो जो भी आपके रोल मॉडल्स हैं वो आपको क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं, इंस्पायर करते हैं उनको फॉलो करने के लिए। Spoken communication is usually not only but also. जो आपका स्पोकन कम्युनिकेशन होता है यह हमेशा क्या नहीं होता है और यहाँ पर क्या हो सकता है, ठीक है। तो spoken communication is usually not verbal, मतलब ये हमेशा क्या होता है, वर्बल नहीं होता है, बट आल्सो नॉन वर्बल। ये आपका क्या हो सकता है, वर्बल के साथ साथ नॉन वर्बल भी हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। ठीक, स्पोकन कम्युनिकेशन जो आपकी बोलचाल की बात की जाती है, यूजली नॉट ओनली वर्बल, हमेशा वर्बल ही नहीं होती है, कई बार आपकी नॉन वर्बल भी होती है, ठीक है, बिना बोले भी यहाँ पर कम्युनिकेशन हो जाता है। Next question, the immediate surrounding to the place you lived in is called. Immediate surrounding आपके आसपास का जो इलाका जहाँ पर आप रहते हो उसको क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहते हैं? पड़ोस, आस पड़ोस कहते हैं। इंग्लिश में उसे क्या कहा जाता है? नेबरहुड के नाम से जाना जाता है, ठीक। Next question, the condition in a place that affect the behaviour and development of somebody और something is called. The condition in a place that affect the behavior and development of somebody or something that will basically called environment. Environment का मतलब क्या होता है? वातावरण होता है। तो वातावरण एक ऐसा आपका मतलब कंडीशन होता है, एक प्लेस होता है जो कि लोगों के बिहेवियर को क्या करता है, उनके डेवलपमेंट को इफेक्ट करता है। जिस प्रकार का आपका एनवायरनमेंट होगा उसी प्रकार से आपका बिहेवियर, आपकी चीज़ें क्या होंगी, डेवलप होंगी, ठीक है। Next question, which kind of person are with very good behavior, achievements and lead as an example. वो कौन सा आदमी होता है जो कि बहुत ही अच्छा बिहेवियर होता है, उसकी अचीवमेंट होती है और क्या करता है, वो एग्जाम्पल के रूप में लीड करने का यहाँ पर कार्य करता है। तो ये बेसिकली इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं कि आपके कस्टमर हो सकते हैं या फिर ITI इंस्ट्रक्टर हो सकते हैं या फिर आपके रोल मॉडल हो सकते हैं या फिर सेल सुपरवाइजर हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको लीड करने का काम कौन करता है? आपके रोल मॉडल होते हैं। तो जो रोल मॉडल होते हैं उनके बिहेवियर ठीक ठाक होने चाहिए, उनकी कुछ अचीवमेंट्स भी होती हैं, इसलिए आपको ये लीड करने का काम करते हैं। Next question, there dash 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 ये coffee shop dash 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 the park. तो कॉफ़ी शॉप बेसिकली क्या है आपका? सिंगुलर नाउन है, ठीक है। कॉफ़ी शॉप क्या है? सिंगुलर नाउन है। तो सिंगुलर के साथ किसका प्रयोग करते हैं? इज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब क्या है, पार्क के बगल में है तो यहाँ पर नेक्स्ट टू का प्रयोग करें, सॉरी नेक्स्ट टू का प्रयोग करेंगे। So there is, so there is a coffee shop next to the park. Correct answer क्या हो जाएगा? There is a coffee shop next to the park, मतलब पार्क के जस्ट बगल में ही क्या है, कॉफी की दुकान है। Next question, rain water harvesting dash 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 to prevent scarcity. तो जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग होती है बेसिकली क्या करती है, कमी की, पानी की कमी को क्या करती है, पूरा करती है। तो rain water harvesting dash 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 prevent water scarcity, तो इसका करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? तो बेसिकली यहाँ पर मदद करती है तो हेल्प्स हो जाएगा, ठीक है। Rain water harvesting helps to prevent water scarcity, उसमें क्या करती है, मदद करती है। बेसिकली ये आपका हार्वेस्टिंग क्या है, सिंगुलर नाउन है, तो इसलिए हेल्प्स का प्रयोग यहाँ पर किया गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस यहाँ पर आपका है। Next question, identify the opposite. यहाँ पर अपोजिट देना है तो क्लीन, क्लीन मतलब क्या होता है, साफ सुथरा। तो साफ सुथरा है तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, डर्टी हो जाएगा।
हेल्दी है, स्वस्थ है, तो हेल्दी का क्या हो जाएगा, अनहेल्दी हो जाएगा। तो देख लीजिए कहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, ठीक है। क्लीन का हो जाएगा डर्टी और हेल्दी का हो जाएगा अनहेल्दी, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which one is not an adventure, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एडवेंचर नहीं है? तो क्लाइंबिंग माउंटेन, माउंटेन पर चढ़ना बेसिकली आपका क्या है, एडवेंचर है। ट्रैकिंग करना ये भी क्या है, एडवेंचर के अंतर्गत आता है। सर्फिंग और ड्राइविंग, तो सर्फिंग भी आपका बेसिकली क्या है, ये भी आपका एक एडवेंचर है, बट ड्राइविंग को बेसिकली एडवेंचर के अंतर्गत नहीं रखा जाता, क्योंकि ड्राइविंग को एडवेंचर के रूप में नहीं लेना चाहिए, बहुत ही सेफली यहाँ पर चीज़ों को ड्राइव करना चाहिए जो भी आपकी व्हीकल होती है। तो सेफ आपका ड्राइविंग एडवेंचर नहीं है, बाकी सारी क्या है आपके एडवेंचर है। Travelling in the sea is called, जब आप समुद्र में यहाँ पर मतलब यात्रा करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे नौकायान कहते हैं या सेल कहते हैं अंग्रेजी में। उसकी जो सिनोनिम्स होती है वोएगे होती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर वोएगे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। बोटिंग बेसिकली आपका क्या होता है, समुद्र में ना करके जो आपके नदी वगैरह में या झील वगैरह में, जब हम बेसिकली झीलों में हम नाव से यात्रा करते हैं उसको बोटिंग कहते हैं। फिशिंग हो गया मछली पकड़ना, टूर हो गया आपका कहीं घूमने जाना, तो बेसिकली आपका सेल या फिर वोएगे आपका क्या होता है, ये होता है समुद्री यात्रा के लिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। There are many dos and don't dos while preparing for attending an, यहाँ पर बेसिकली पूछा गया है कि बहुत सारे आपके करने वाला एक चीज़ें और ना करने लायक चीज़ें होती हैं, उसे आपको क्या करना होता है, जब भी आप इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो उससे पहले आपको उसे क्या होना है, समझने की ज़रूरत होती है। So there are many dos and don't dos to be identified, आपको क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है while preparing for attending an interview. जब आप किसी इंटरव्यू को अटेंड करने के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो उस समय आपको बहुत सारे डूज और डोंट डूज होते हैं जिनको आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, उसको आपको अच्छे से चीज़ों को समझने की ज़रूरत होती है। Always dash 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 your mobile phone dash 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 silent mode. So always keep, always क्या है, always keep your mobile phone in silent mode. तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, तीन सही हो जाएगा। ऑलवेज कीप, हमेशा रखो, योर मोबाइल फोन, अपने मोबाइल फोन को in silent mode, silent mode पर, तो हमेशा अपने फोन को साइलेंट मोड पे रखो। Next, the Everest is the, Everest is the, तो जहां पर दा लग गया वहां पर सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग किया जाएगा। सुपरलेटिव डिग्री मतलब यहाँ पर हाईएस्ट लगेगा। So the Everest is the highest peak in the world. अब चूंकि ये क्या है, सिंगुलर नाउन है, तो इसके साथ क्या लगेगा, इज लगेगा। Is in Tibet, ठीक है। तो जो आपकी एवरेस्ट है क्या है, सबसे हाईएस्ट पीक है जो कि क्या है, तिब्बत में है, ठीक है। तो इसका करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा, तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका दा था, सुपरलेटिव डिग्री थी, तो उसके लिए यहाँ पर आपका सुपरलेटिव डिग्री हाईएस्ट का प्रयोग हुआ। और चूंकि ये जो पीक है एवरेस्ट ये सिंगुलर नाउन है, तो उसके लिए फिर क्या प्रयोग हुआ, इज का प्रयोग हुआ। तो the Everest, sorry the Everest is the highest peak in the world is in Tibet, Tibet. Next question की बात करते हैं, Which language is essential to become a computer professional। तो जब भी आपको कंप्यूटर सीखना है, कंप्यूटर प्रोफेशनल बनना है, तो क्या आनी चाहिए, मदर टंग, चाइनीज, इंग्लिश या हिंदी? तो क्या आनी चाहिए आपको, इंग्लिश कंपलसरी है, चूंकि कंप्यूटर के सारी चीज़ें क्या होती हैं, मैक्सिमम इंग्लिश में होती हैं। Which is the synonyms of loyal? Loyal का सिनोनिम्स क्या होता है, तो लॉयल का फेथफुल सही है। Which is the synonyms for loyal, यहाँ पर आपको लॉयल का सिनोनिम्स बताना है। तो लॉयल का सिनोनिम्स क्या होता है, फेथफुल होता है, विश्वास योग्य, ठीक है। प्रोस्पेरस मतलब होता है आपका मतलब समृद्ध कह लो। ऑटोपेन, ऑटोपेन का मतलब बेसिकली आपका काल्पनिक होता है। परफेक्ट मतलब आपका पूर्ण होता है। यहाँ पर पूछा गया है लॉयल हमारा ईमानदार, तो उसका क्या हो जाएगा, फेथफुल, विश्वसनीय, इसका करेक्ट सिनोनिम्स हो जाएगा। Next question, when you speak to your supervisor you should be, जब आप अपने सुपरवाइजर से बात करते हैं तो किस प्रकार होने चाहिए, एग्रेसिव होंगे, फॉर्मल होंगे, इनफॉर्मल होंगे या फिर कैजुअल होंगे। तो यहाँ पर बेसिकली आप क्या होंगे, फॉर्मल होंगे। जब भी आप अपने किसी हायर अथॉरिटी, सुपरवाइजर हो गया, I T I T O हो गया, किसी से बात करते हैं, प्रिंसिपल से बात करते हैं, ऑफिस में बात करते हैं, तो आप कैसे होने चाहिए, फॉर्मल होने चाहिए। इनफॉर्मल बेसिकली अपने फ्रेंड्स के बीच आप बात करते हैं। Which one is the describing word for among the word given, यहाँ पर आपको कुछ वर्ड देंगे जिसमें इसमें डिस्क्राइबिंग वर्ड, तो mobile for basically mobile phone क्या है आपका नेमिंग है। वाटर भी बेसिकली क्या है आपका एक नाम है, ठीक है। पुल क्या है, तो पुल आपका एक एक्शन वर्ड है, खींचना। मैग्निफिसेंट, मैग्निफिसेंट बेसिकली क्या है आपका एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है जो कि क्या है एक डिस्क्राइबिंग वर्ड का काम कर रहा है। Next question, dash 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 sentence is a sentence that express a direct command, invitations, warning और इंस्ट्रक्शन। तो ये कौन से सेंटेंस होते हैं जो आपको डायरेक्ट किसी चीज़ के बारे में कमांड देते हैं या इनविटेशन देते हैं या वार्निंग और इंस्ट्रक्शन देते हैं, तो ऐसे सेंटेंस को हम इम्परेटिव सेंटेंस के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसे हम, इम्परेटिव सेंटेंस के नाम से जानते हैं। तो ये थी बेसिकली आज आपका 75 क्वेश्चन सेट 2 का, जो कि आपका सेकंड ईयर है। तो सेकंड ईयर के सेट 2 को हमने यहाँ पर डिस्कस किया। आशा करते हैं आपको वीडियो समझ में आई होगी। किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ पर अपने डाउट को पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड के बीच शेयर करना ना भूलें। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good day, best of luck, bye bye सभी को।